हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत अर्जेंट बना रहा हूँ। ट्रिप पे हूँ लेकिन फिर भी बना रहा हूँ वीडियो, बिना स्किप किए देखेगा। बहुत सारे सवाल आ गए थे, बहुत सारे इल्ज़ाम लोगों ने लगा दिए, कुछ गाड़ी पर और कुछ मुझ पर, वो भी देख लेते हैं। मैं सेल कर रहा हूँ अपनी Tata Punch. सेल क्यों कर रहा हूँ? क्या मेरे अंदर इतनी खुजली है, या फिर कंटेंट के लिए सेल कर रहा हूँ, मैं वायरल होना चाहता हूँ, या फिर कुछ ऐसा है गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है और मैं किसी को चिपका देना चाहता हूँ। कहीं ऐसा तो नहीं जो वो प्रॉब्लम थी गाड़ी के अंदर वो वैसे ही रह गई, मैं ठीक नहीं कर पाया, इसलिए मैं इस गाड़ी को सेल कर रहा हूँ। और लोग तो यहाँ तक कहने लगे कि साहब टाटा की गाड़ी है ना तो ये इनको चलेगी नहीं, टाटा एक रिलायबल कार नहीं बना सकता और Tata Punch बिल्कुल बेकार गाड़ी है, इसलिए इस गाड़ी को बेच रहे हैं। इतनी जल्दी गाड़ी को लेना और बेच देना, सारे सवालों के जवाब आज इस वीडियो में होंगे, लेकिन बिल्कुल क्लियर होंगे। आज इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि कल शायद ये गाड़ी चली जाए। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि मैं इस गाड़ी को क्यों बेच रहा हूँ। अगर आपको याद होगा तो जब मैंने इस गाड़ी को लिया था, मेरा लेने का पर्पस क्या था? मेरा लेने का पर्पस था इस गाड़ी की माइलेज की प्रॉब्लम। इस गाड़ी के अंदर माइलेज का प्रॉब्लम था, जिनके पास ये गाड़ी थी उनको माइलेज नहीं दे रही थी। मैंने इस माइलेज के प्रॉब्लम को सॉल्व किया, सॉल्व करके आपको दिखाया, सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर आपको दिखाई। और लेते समय भी मेरा मन, जो पुराने लोग हैं वो सब जानते हैं, पोस्ट आपने देखी होगी, मेरी वीडियोस देखी होंगी, मैं ब्रेजा पे जाने वाला था या फिर क्रेटा पे जाने वाला था। अब मैं इसको नहीं लेने वाला था, इसका मतलब ये नहीं कि ये गाड़ी खराब है, इसका मतलब ये है कि ये मेरे लिए गाड़ी नहीं बनी थी। मेरा जो मन था लेने का, मेरे जो पर्पस सॉल्व करने वाली गाड़ी थी
वो ये नहीं थी। और रही बात गाड़ी में जो माइलेज की प्रॉब्लम थी,
अब वो प्रॉब्लम मैं सॉल्व कर पाया या नहीं कर पाया अभी लाइव ही दिखा देता हूँ। देखो जी, मैं बैठा हूँ पहाड़ों पे, चार दिन की ट्रिप पे हूँ और बहुत ही ऐसी जगह पे मैं गाड़ी लेके गया हूँ जहाँ की शायद लोग देखने में भी मुश्किल समझे। अगर आप एडी का चैनल देखते होंगे तो वहाँ आप समझ जाओगे कि मैं किस लोकेशन पे आया हूँ। आपको अभी एम I D दिखाता हूँ। कल रात में ट्रैफिक जाम में फंसा था, वो भी पहाड़ के ट्रैफिक जाम में।
अप्रॉक्स 10 किलोमीटर का ट्रैफिक जाम होगा।
कम से कम दो से तीन घंटे का ट्रैफिक जाम था, और वो भी इस चढ़ाई पे। अब उसके बाद जब देखो चढ़ाई पे होता है ऑलरेडी माइलेज ड्रॉप होता है, उसके बाद भी जो I D पे माइलेज है वो दिखा देता हूँ मैं आपको। 633 किलोमीटर मैंने गाड़ी पहाड़ पे चलाई है और इसके अंदर पूरा लगभग ट्रैफिक इंक्लूड है, क्योंकि अभी गर्मियों की छुट्टियाँ चल रही हैं, बहुत सारे टूरिस्ट आए हुए हैं। 17.4 का माइलेज आ रहा है अभी भी एम I D पे। हाईवे पे इसको ड्राइव करता हूँ, 22 से 24 का माइलेज अभी भी देती है। हाँ, इसकी सर्विस के बाद माइलेज ड्रॉप हो गया था, वो मैंने आपको दिखाया था, लेकिन उसको मैंने दोबारा से रीट्यून किया, जैसे पहले ट्यून किया था वैसे ही दोबारा ट्यून किया। और उस प्रोसेस को बार-बार दिखाना मुझे नहीं लगता कोई फ़ायदे की चीज़ है, एक ही प्रोसेस को रिपीट करना। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि गाड़ी में वो माइलेज का इशू सॉल्व हो चुका है, अभी गाड़ी अच्छा माइलेज दे रही है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। दूसरी प्रॉब्लम, क्या मैं कंटेंट के लिए ये सब कर रहा हूँ? क्या मुझे यूट्यूब पे वायरल होना इसलिए कर रहा हूँ? पुराने लोग हैं, अच्छे से जानते हैं। अगर मुझे कंटेंट के लिए करना होता तो मैं नई लॉन्च गाड़ियों को दिखा रहा होता, शोरूम के चक्कर लगा रहा होता, उनके पीछे दौड़ रहा होता, लाइए हमें दे दीजिए गाड़ी, मैं बना देता हूँ, ये बता देता हूँ, वो बता देता हूँ, जबकि मैं बहुत अच्छे से बता सकता हूँ। फिर भी मैं उस तरफ नहीं जाता क्योंकि मेरा वो काम ही नहीं है कि न्यू लॉन्च गाड़ी हो और आप उसको लो और उसका आप गुणगान करते रहो या फिर वो करते रहो या कॉन्टेंट के लिए ट्रेंड में पार्टिसिपेट करते रहो, ऐसा मेरा काम नहीं है। मैं हमेशा से सेकेंड हैंड कार के ऊपर ही फोकस करता हूँ, यूज्ड कार लेता हूँ, यूज्ड कार बेचता हूँ, ये मेरा काम भी है, मेरा शौक भी है। गाड़ी को लेना, बनाना, बेच देना, फिर मन आएगा फिर दूसरा ले लेना। इसीलिए मैं सारी चीज़ों को पकड़ भी पाता हूँ कि साहब ये चीज़ यहाँ से होती है, ये चीज़ यहाँ से होती है, कैसे चेक कर सकते हैं यूज्ड कार को। और मैं कंटेंट भी स्पेशली यूज्ड कार के ऊपर ही बनाता हूँ। मैंने 50 से भी ज़्यादा यूज्ड कार खरीदी और उनको बेचा है, बनाया है, बेचा है, काम किया है, क्योंकि मेरा काम है जी। और एक बोलेरो तो मैंने एक ही महीने में दो बार खरीदी और दो बार बेची। कैसे? बोलेरो मैंने खरीदी थी 2000, वो 11 मॉडल था शायद, वाइट कलर की बोलेरो मॉडल थी। अब उस गाड़ी को मैंने बेच, बेच दिया अपने ही किसी मिलने वाले को, क्योंकि लिए हुए मुझे दो दिन हुए थे, दो दिन में किसी मिलने वाले को पसंद आ गई, उन्होंने गाड़ी खरीद ली। First, first time car buyer थे, उनको लगा गाड़ी रोज रोज पंचर हो रही है, कभी स्टार्ट नहीं होती है, उन्होंने गाड़ी मुझे वापस कर दी, मैंने गाड़ी वापस ले ली और फिर चार दिन बाद फिर उस गाड़ी को बेच दिया। तो एक ही गाड़ी को मतलब एक महीने के अंदर दो बार खरीदा और बेचा। इस तरह के बहुत सारे एक्सपीरियंस हैं। लेकिन न्यू कार लेना बहुत जल्दी मैं प्रेफर नहीं करता। आगे क्या होगा इसका पता नहीं, क्या पता न्यू कार कोई लूँ या ना लूँ। न्यू कार अगर मैं लेने की बताऊँ तो 2007 में एक साथ में एक टाटा इंडिका ली थी मैंने, वो ब्रांड न्यू ली थी मैंने शोरूम से, अपने नाम पे रजिस्टर कराई थी वो गाड़ी। इसके अलावा जितनी भी गाड़ियाँ मैंने खरीदी सारी यूज्ड कार थी। मैंने उनको लिया और लेने के बाद उसके ऊपर काम किया, उसको बनाया और फिर उसके बाद उसको सेल कर दिया। क्योंकि मेरा शौक है गाड़ी में काम करना और गाड़ी में काम करना अपनी तरह करना। मैं किसी कस्टमर की गाड़ी में काम नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि कस्टमर का रिकमेंडेशन होता है, ये करिए, ये मत करिए, ये करिए, वो मत करिए। मैं अपनी गाड़ी में अपनी तरह से काम करता हूँ और फिर जब वो काम निकल के आता है तो फिर मैं, मुझे खुशी होती है। और यही मेरा शौक है जी। इसी चीज़ से मुझे एनर्जी मिलती है, इसी चीज़ से मुझे, मुझे खुशी मिलती है, सब कुछ इसी पे है। इसलिए मैं यूज्ड कार के ऊपर ही फोकस रहता हूँ। कोई कंटेंट वायरल होने से मेरा मतलब नहीं है, ना ही किसी ट्रेंड में पार्टिसिपेट करने से मतलब है। अब जब मैंने अपने लिए Tata Punch को सेलेक्ट नहीं किया था, लेकिन मैंने लिया इसकी प्रॉब्लम की वजह से, प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया और अब मैं इसको बेच रहा हूँ जैसे कि पहले से ही मेरा तय था। तो क्या ये गाड़ी खराब है? क्या टाटा ऐसी गाड़ी नहीं बना सकता जो परेशान ना करती हो? टाटा की गाड़ी लेना और मतलब परेशान हो जाना, क्या ये सही है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। टाटा ने जो इस प्राइस सेगमेंट में जो गाड़ी बनाई है, मैंने इसकी तारीफ़ की है कि टाटा ने इस तरह की गाड़ी इस प्राइस सेगमेंट में निकाली और इसमें कोई ऐसा बड़ा मेजर इशू नहीं है जिसकी वजह से गाड़ी ना ली जाए। अच्छी गाड़ी है, सेफ गाड़ी है, इंजन में भी ठीक ठाक काम किया है, थोड़ा सा और कर दें तो थोड़ा सा और रिफाइनमेंट हो जाएगा। इस सेगमेंट में पंच को चुन, चुना जाता है तो कोई बुराई नहीं है, पंच को आप ले सकते हैं। पंच सेफ गाड़ी है, पंच के अंदर ऐसा कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है जिसकी वजह से आप गाड़ी रखना पा रहा है। और मैं शुरू से टाटा का यूज़र हूँ, मैंने बता दिया आपको टाटा इंडिका के टाइम से, और सूमो विक्टा, सूमो गोल्ड, ये सब मैं दो चार बार खरीद बेच चुका हूँ। आज के टाइम पे भी मेरे पास अभी सूमो गोल्ड घर पे खड़ी है। दूसरा Tata Punch यूज़ ही कर रहा हूँ, टाटा इंडिका को सेल करते हुए आपको दिखाया था। और अभी मैं यूट्यूब पे हूँ, यूट्यूब पे नहीं था, इससे पहले भी टाटा की गाड़ियाँ मैं यूज़ करता रहा। और रही बात कमियों की, हर गाड़ी के अंदर कोई ना कोई छोटी बड़ी कमी होती ही है, कुछ मैन्युफैक्चरिंग में आ जाती है, कुछ चलने में आती है और कुछ कमियां तो ऐसी होती हैं जो बहुत छोटी होती हैं जिनको हजम किया जा सकता है। लेकिन ये सारा कुछ डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप किस कमी को पचा सकते हैं, किस कमी को नहीं पचा सकते हैं, कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन चीज़ों को आप फोकस करते हैं। अब गाड़ी को क्यों बेच रहा हूँ? क्योंकि मेरा पहले से ही तय था कि मुझे इस गाड़ी को सिर्फ इसके माइलेज प्रॉब्लम की वजह से लेना था। गाड़ी में माइलेज की प्रॉब्लम है और कोई सही नहीं कर पा रहा है, कंपनी बोल रही नहीं जी इतना ही देते हैं। इवन इनको कंपनी वालों ने भी ये बोला था, कंपनी मतलब शोरूम वालों ने, कि Tata Punch भारी गाड़ी है जी इतना ही माइलेज देगी। मुझे वो बात हजम नहीं हुई। और दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, ये गाड़ी मैंने लेने से पहले, क्योंकि मिलने वाले ही मेरे जिनके पास गाड़ी थी, लेने से पहले उनको ये भी ऑफर किया था, अगर आप गाड़ी नहीं बेचना चाहते हैं तो मैं इस गाड़ी को ठीक कर दूंगा, आप मुझसे करा लीजिए। क्यों? क्योंकि वो बात मेरे अंदर अटक गई थी, मुझे वो ठीक करनी थी, समझना था आखिर ऐसी कौन सी प्रॉब्लम है जो ये नहीं हो पा रही है। उनका इरादा बन गया था बेचने का, नहीं भाई साहब मुझे तो बेचनी है, तो मैंने बोला फिर ठीक है आप मुझे बेच दीजिए। मैंने ये गाड़ी ले ली। इसके पीछे कहीं से कहीं तक कुछ ऐसा वो नहीं था कि मुझे कंटेंट वो करना है या फिर वायरल हो जाना है। अगर वायरल ही होना होता तो मैं यूज़ क्यों लेता, नई Tata Punch ले लेता ना जिस दिन Tata Punch आई थी। जैसे कि बाकी लोग करते हैं कि वो ट्रेंड में जो गाड़ी आएगी उसको लेंगे, उसको रगड़ेंगे, खींचेंगे, एक के पीछे एक बांधेंगे, गड्ढे में कुदा देंगे, नाली में कुदा देंगे। वो सारी चीज़ें लॉजिकल नहीं है, मुझे हंसी आती है वो सारी चीज़ें देख के। लेकिन छोड़िए उन चीज़ों को, हमें उससे क्या लेना देना, हमें अपने काम से लेने देना जो हम कर रहे हैं। हाँ ये बात भी सही है कि टाटा की गाड़ियों की रीसेल वैल्यू थोड़ी सी कम होती है। मैंने अभी रीसेल वैल्यू लगवाई है, वैल्यूएशन करा ही रहा हूँ। मैंने दो जगह, तीन जगह, चार जगह वैल्यूएशन करा ली इसकी। वाकई में इसके पैसे थोड़े से ज़्यादा टूटते हैं कंपेरिजन में मारुति, हुंडई या इन सब चीज़ों की गाड़ियों को आप लेते हैं तो रीसेल वैल्यू इसकी कम होती है। रीसेल वैल्यू मुझे भी कम मिल रही थी, लेकिन मैंने ट्राई किया जगह जगह पर, रीसेल वैल्यू मुझे लगभग ठीक ठाक मिल रही है। जब मैंने ये गाड़ी ली थी यूज्ड, सारा कुछ वीडियो में दिखाया था कितने की मिल रही है, कितने की आ रही है और पहले क्या माइलेज दे रही है, ठीक करने के बाद कितना माइलेज दिया, प्रॉब्लम क्या आई गाड़ी में, मैंने इसको क्या समझा इतने दिनों में। मैंने जब गाड़ी ली थी तो लगभग चार छः हज़ार किलोमीटर कुछ चली थी और आज मैं गाड़ी को चला चुका हूँ लगभग ये 21,800, लगभग 22,000 किलोमीटर इस गाड़ी को चला दिया मैंने। और इतनी बड़ी प्रॉब्लम होती तो इतना गाड़ी को मैं चला नहीं पाता, कब का बेच दिया होता। मैं पिछले चार दिनों से ट्रिप पे था पहाड़ों की, मैं कमेंट्स इतने पढ़ नहीं पाया था और जब मैंने यहाँ आके कमेंट्स पढ़े तो हर किसी ने इस तरह के सवाल उठाए, आप क्यों गाड़ी बेच रहे हो, क्या ये गाड़ी इतनी ख़राब है, कोई कह रहा है खुजली है आपको, कोई कह रहा है कॉन्टेंट के लिए कर रहे हो। मुझे लगा कि मुझे तुरंत अभी इन चीज़ों का जवाब देना चाहिए, जबकि ये टाइम मेरे लिए सुटेबल नहीं था। ये टाइम था मेरे, मुझे फैमिली के साथ घूमने का। आपके मन में कोई ऐसा सवाल ना रह जाए जिसका जवाब ना हो, या फिर कुछ गलतफहमी ना पाल लें आप मेरे लिए या फिर इस Tata Punch के लिए। मकसद था इस वीडियो को सारा कुछ क्लियर करना। फिर भी अगर कुछ वीडियो में रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो instagram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसी किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.